इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उप्योग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उप्योग करते हैं तो हम किसी भी दुश्प्रभाव के लिए जिम अगर आप औस्टियोपरोसिस के इलाज के लिए इसका इस्तिमाल कर रहे हैं तो आपको अन्य दवाएं भी दी जाएंगी. यह दवा केवल इलाज के पूरे कोर्स का एक हिस्सा हो सकती है. इसमें आपके आहार में बदलाव करना और केलशियम और विटामिन सिप्लीमेंट देना भी शामिल है. अपने आहार में पर्याप्त केलशियम और विटामिन दी प्राफ्त करने के लिए आपको खाने वाले खादे पदार्थों के बारे में सीखना चाहिए. एकवाशा इन 24 टेबलेट के कुछ साइड इफेक्ट हैं और कोई भी सामान्य नहीं है. अगर उनका इलाज करने में आपकी मदद कर सकते हैं. इस दवा को लेने से पहले अगर आपके रक्त में केलशियम का उच्छ स्तर हैं या अगर आपको दिल, केड़नी या लिवकी कोई बीमारी है तो अपने डॉक्टर को बताएं. कुछ अन्य दवाएं विटामिन D3 के अफ्शो अपने डॉक्टर से चर्चा करें. एकवाशाइन टेबलेट के मुख्य इस्तेमाल एकवाशाइन टेबलेट के लाब. आम तोर पर आपका शरीर धूप से विटामिन D बनाता है, लेकिन अगर आपके शरीर में इसकी पर्याप्त मात्रा उपलब्ध नहीं है तो यह दवा आ पर्याप्त के लिए शरीर की प्रतिरोधक शम्दा को बढ़ाता है. ट्रीट्मेंट ऑफ ऑस्टियोपरोसिस एक सामान इस्थिती है जो हर्डियों को कमजोर बनाती है, जिससे वे नर्म हो जाती है तथा उनके टूटने की संभावना बढ़ जाती है. यह ज्यादातर महिला को नुकसान पहुँचा सकता है. इससे आपकी हडियों को मजबूत और स्वस्त रखने में मदद मिलेगी और इनके कमजोर और तूटने की संभावना कम हो जाएगी. नियमित व्यायाम विशेश रूप से वजन कम करने वाले व्यायाम कैल्शियम और विटामिन D युकता हा लेकर और शराब वतमबा को कम करके आप अपनी हडियों को ताकतवर बना सकते हैं. एकवाशाइन टेबलेट के साइड इफेक्ट इस दवा से होने वाले अधिकांच साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा क की खुराक और अनुपान की अबधी के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें इसे साबुत निगल लें इसे चबाएं कुछ लें या तोड़े नहीं एकवाशाइन 24 टेबलेट को भोजन के साथ लेना बहतर होता है पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन निवाद